गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 23 मार्च 2019 और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज की करंट अफेयर का। आज की करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। तो वीडियो को ध्यान से देखें। अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है Technical Boy Mansingh Meena और इन क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो इन क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल। तो वीडियो को ध्यान से देखें और लास्ट तक देखें। वीडियो के लास्ट में पूछे गए क्वेश्चन का correct answer video comment box में जरूर लिखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें किसी भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप में, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सकें, और बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कि हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें या अपनी प्रॉब्लम इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू शेयर कर सकते हो। अगर किसी को भी R R B J E और S S C J E के लिए इलेक्ट्रिकल के सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो उनकी वीडियो भी दी गई है, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देख ले और वो भी चैनल को सब्सक्राइब किए करें और उनके लिए भी आगे और भी वीडियो प्रोवाइड किए जाएंगे इलेक्ट्रिकल के सारे सब्जेक्ट्स के। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में व्यास सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है लीलाधर जगूड़ी को। यही है लीलाधर जगूड़ी और इन्हीं को व्यास सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है। ये एक फेमस राइटर हैं हिंदी भाषा के और इनका एक कविता संग्रह है जितने लोग उतने प्रेम। क्या है इनका कविता संग्रह? जितने लोग उतने प्रेम। और इसी कविता संग्रह की वजह से इनको व्यास सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है। और ये कविता संग्रह 2013 में आया था इनका, जितने लोग उतने प्रेम। तो इसी कविता संग्रह की वजह से इनको व्यास सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है। और ये व्यास सम्मान में क्या-क्या मिलता है? तो व्यास सम्मान में 4 लाख रुपए, एक प्रशस्ति पत्र और एक शील्ड मिलती है इस अवार्ड में। तो ध्यान रखना है, ये व्यास सम्मान 2018 दिए गए हैं लीलाधर जगूड़ी। तो इनका एक कविता संग्रह है जितने लोग उतने प्रेम, तो इसी की वजह से दिया गया है ये व्यास सम्मान। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाए गए हैं 22 मार्च को। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस मनाए गए हैं 22 मार्च को, यानी वर्ल्ड वाटर डे। तो ये मनाए गए हैं 22 मार्च को। अब ये क्यों मनाया जाता है? तो स्वच्छ जल और मीठे जल के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए ये मनाया जाता है हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस यानी वर्ल्ड वाटर डे। और इस बार की थीम क्या है इसकी? इसकी इस बार की थीम है लिविंग नो वन बिहाइंड। क्या है इसकी theme? Living no one behind. तो इसकी थीम है विश्व जल दिवस के इस, इस बार की। तो 22 मार्च करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट। और इस बार 22 मार्च को एक और दिवस मनाया जाता है, तो बिहार दिवस भी मनाया जाता है 22 मार्च को। ध्यान रखना है, बिहार दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को।
अब ये क्यों मनाया जाता है? तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ बारह में बिहार के बंगाल से अलग होने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। हर साल 22 मार्च को बिहार दिवस। तो ध्यान रखना है, उन्नीस सौ बारह में बिहार बंगाल से अलग हुआ था और इसी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है 22 मार्च को बिहार दिवस। और ये एक सौ सातवां बिहार दिवस मनाया गया है अभी। तो 22 मार्च को एक तो इम्पोर्टेंट विश्व जल दिवस है और एक है बिहार दिवस। तो ध्यान रखना है 22 मार्च को बिहार दिवस और अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस जल दिवस मनाए गए हैं बिहार को। 22 मार्च करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में चुनाव आयोग ने विशेष व्यय पर्यवेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है शैलेंद्र हांडा और मधु महाजन को। तो शैलेंद्र हांडा और मधु महाजन को चुनाव आयोग ने विशेष व्यय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। यही है शैलेंद्र हांडा और यह है मधु महाजन। मधु महाजन को तमिलनाडु में चुनाव आयोग ने विशेष व्यय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है और शैलेंद्र हांडा को महाराष्ट्र में विशेष व्यय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब ये विशेष व्यय पर्यवेक्षक हैं क्या? तो इसमें जो चुनाव के टाइम पर, जो वोटिंग के टाइम पर जो खर्च होते हैं उन पर नज़र रखने के लिए चुनाव आयोग ने ये नियुक्त किया गया है विशेष व्यय पर्यवेक्षक को। तो चुनाव के टाइम पे जो खर्च होता है उस पर नज़र रखने के लिए ही इनको नियुक्त किया गया है चुनाव आयोग ने। और बात आई है चुनाव आयोग की, तो अभी सीईसी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा और ये तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। तो ध्यान रखना है, तो शैलेंद्र हांडा और मधु महाजन को चुनाव आयोग ने विशेष व्यय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में संपन्न विशेष ओलंपिक विश्व खेलों में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो इसमें भारत ने जीते हैं तीन सौ अड़सठ पदक जीते हैं। भारत ने अभी संपन्न हुए विशेष ओलंपिक विश्व खेल और ये कहाँ पे हुए? यूएई, संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुए हैं और इसी में भारत ने जीते तीन सौ अड़सठ पदक और इनमें से एक सौ चौवन तो स्वर्ण पदक हैं। इसमें सॉरी इसमें पिचासी स्वर्ण पदक है, एटी फाइव स्वर्ण पदक है, एक सौ चौवन रजत पदक है और वन ट्वेंटी नाइन कांस्य पदक है। तो पिचासी तो है स्वर्ण पदक, एक सौ चौवन है रजत पदक और एक सौ उनतीस है ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक। तो ध्यान रखना है टोटल तीन सौ अड़सठ पदक जीते हैं और ये संयुक्त अरब अमीरात की जो कैपिटल है अबू धाबी, अबू धाबी, तो यहीं पे हुए विशेष ओलंपिक खेल। तो ध्यान रखना है स्पेशल ओलंपिक ये हुए यूएई की कैपिटल है अबू धाबी, तो यहीं पे संपन्न हुए विशेष ओलंपिक खेल और इसी में भारत ने तीन सौ अड़सठ पदक जीते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में शिक्षा वाणी ऐप किसने लॉन्च किया है? तो ये क्या है सीबीसी, सीबीएसई यानी central board of secondary education. तो इसी ने शिक्षा वाणी ऐप लॉन्च किया है? तो सीबीएसई यानी central board of secondary education, तो इन्होंने ये किया है, शिक्षावाणी ऐप विकसित किया है, यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड। अब बात करें सीबीएसई की, तो सीबीएसई का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इसकी फुल फॉर्म तो पता ही है, central board of secondary education. और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं सीबीएसई के अनीता करवाल। कौन है अध्यक्ष सीबीएसई की? अनीता करवाल। तो शिक्षावाणी ऐप लॉन्च किया है सीबीएसई ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसकी रिपोर्ट के अनुसार 2020 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर 6.8 प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो ये अनुमान है फिच रेटिंग की। अभी हाल ही में फिच रेटिंग की रिपोर्ट आई है, इसको इसके अकॉर्डिंग भारत की 2020 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर यानी इकोनॉमिक डेवलपमेंट रेट 6.8 प्रतिशत रहने का अनुमान है। इससे पहले सात पॉइंट सात पॉइंट जीरो प्रतिशत बताया था, लेकिन अब 6.8 प्रतिशत का अनुमान लगाया है फिच रेटिंग ने। तो कंफ्यूजन नहीं होना है, 6.8 प्रतिशत है अनुमान, तो ये लगाया है फिच रेटिंग ने। और बात करें फिच रेटिंग की, तो फिच रेटिंग इकोनॉमिक से रिलेटेड अलग अलग तरह की लिस्ट जारी करती है और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। कहाँ पे है फिच रेटिंग का हेडक्वार्टर है? न्यूयॉर्क में। तो इसी ने 2020 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर 6.8 प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। इससे पहले इन्होंने 7.0 प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया था। और फिच रेटिंग का तो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क और वर्तमान में सीईओ है पॉल टेलर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस देश ने असोल्ट हथियारों पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया है न्यूजीलैंड ने। तो हाल ही में न्यूजीलैंड ने असोल्ट हथियारों पर प्रतिबंध लगाया है। यही है असोल्ट हथियार और इन्हीं पर ही प्रतिबंध लगा दिया है। अभी अब ये प्रतिबंध लगाया क्यों है न्यूजीलैंड ने? तो अभी न्यूजीलैंड में एक मस्जिद है, वहां पर अभी आतंकवादी हमला हुआ था और इस आतंकवादी हमलों में यही असोल्ट हथियार यूज में लिए गए थे। तो आतंकवादी हमला हुआ था उसमें असोल्ट हथियारों में यही असोल्ट हथियार यूज लिए गए थे इसी तरह के। तो इन्हीं पर ही अब असोल्ट हथियारों पर प्रतिबंध लगाया है, इसी वजह से लगाया है ये प्रतिबंध न्यूजीलैंड ने। अब ये लगाया है न्यूजीलैंड ने, तो मैप में देखते हैं न्यूजीलैंड को। ये रहा मैप में न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर और वर्तमान में प्रधानमंत्री है न्यूजीलैंड के जेसिंडा अर्डन। कौन है? जेसिंडा अर्डन है वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर न्यूजीलैंड की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में रामेन राय चौधरी का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो ये एक अभिनेता थे, बंगाली अभिनेता थे रामेन राय चौधरी। यही है रामेन राय चौधरी और इन्हीं का अभी निधन हो गया है। तो ध्यान रखना है, ये एक बंगाली अभिनेता थे, तो इन्हीं का अभी निधन हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस यानी इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट कब मनाए गए हैं? तो ये मनाए गए हैं 21 मार्च को मनाए गए हैं अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस। तो यानी इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट, तो ये मनाए गए हैं 21 मार्च को। अब ये क्यों मनाया जाता है? तो पर्यावरणीय स्थिरता, खाद्य सुरक्षा और गरीबी उन्मूलन, पर्यावरणीय स्थिरता और खाद्य सुरक्षा और गरीबी उन्मूलन में वनों के महत्व को बताने के लिए यह मनाया जाता है हर साल 21 मार्च को। और वनों के बारे में जागरूकता भी फैलाने के लिए यह मनाया जाता है 21 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट यानी अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। और इस बार किसकी थीम है? फॉरेस्ट एंड एजुकेशन। क्या है इसकी थीम? फॉरेस्ट एंड एजुकेशन। तो वनों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है हर साल 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल में भारतीय नौसेना ने किस देश को सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो ये की है मोजाम्बिक को। हाल ही में मोजाम्बिक में चक्रवाती तूफान आया था मोजाम्बिक में, और इस तूफान का नाम था इडाई। क्या था इस तूफान का नाम? याद रखना है, चक्रवाती तूफान का नाम है इडाई। और ये मोजाम्बिक में इसकी वजह से सबसे हानि हुई है, इसलिए भारतीय नौसेना ने मोजाम्बिक को सहायता प्रदान करने की घोषणा की है। और ये अफ्रीकन कंट्री है मोजाम्बिक, तो ध्यान रखना है अफ्रीकन कंट्री है मोजाम्बिक। तो इसी चक्रवाती तूफान की वजह से भारतीय नौसेना ने मोजाम्बिक की सहायता प्रदान करने की घोषणा की है। अब यह है मैप में मोजाम्बिक। मोजाम्बिक की कैपिटल है मपुटो, करेंसी है मोजाम्बिक मेटिकल, और वर्तमान में प्रेसिडेंट है मोजाम्बिक के फिलिप न्यूसी। कौन है? फिलिप न्यूसी वर्तमान में प्रेसिडेंट है मोजाम्बिक के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य की विधानसभा में पूर्ण शराबबंदी के लिए विधेयक पारित किया है? तो ये पारित किया है मिजोरम की विधानसभा में पूर्ण शराबबंदी के लिए एक विधेयक पारित किया है। अब ये क्या है मिजोरम की ने, तो मैप में ये रहा मिजोरम, मिजोरम ये रहा मैप में। मिजोरम की कैपिटल है आइजोल और वर्तमान में मुख्यमंत्री श्री जोरमथंगा। और अभी जो मिजोरम के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, असम के जो राज्यपाल हैं जगदीश मुखी, तो ये वर्तमान में मिजोरम के भी राज्यपाल है, क्योंकि मिजोरम के राज्यपाल राज्यपाल थे कुम्मनम राजशेखरन, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो अब जगदीश मुखी है वर्तमान में मिजोरम के राज्यपाल। तो ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में श्रीलंका में तेल रिफाइनरी बनाने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये क्या है? ओमान के साथ। तो हाल ही में श्रीलंका में तेल रिफाइनरी बनाने के लिए भारत ने ओमान के साथ समझौता किया है।
तो अब ये क्या है ओमान के साथ, तो ये रहा मैप में ओमान। ओमान की कैपिटल है मस्कट, करेंसी है ओमानी रियाल और वर्तमान में प्रधानमंत्री है ओमान के कबूस बिन सैयद अल सैयद। कौन है प्रधानमंत्री? कबूस बिन सैयद अल सैयद है ओमान के वर्तमान में प्रधानमंत्री। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब Last वीडियो का क्वेश्चन का आंसर है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाया गया था 20 मार्च को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस। तो ध्यान रखना है 20 मार्च को मनाए गए हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसका करेक्ट आंसर लिखा है। तो ऐसे ही प्रत्येक वीडियो का क्वेश्चन का आंसर जरूर लिखे कमेंट बॉक्स में। अब आज का क्वेश्चन है, हाल ही में जारी प्रसन्नता रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर रहा है? जिसका करेक्ट आंसर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें किसी भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप में, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सकें, और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और इन क्वेश्चन की पीडीएफ फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में लिखें या अपनी प्रॉब्लम इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू शेयर कर सकते हो। यही है व्हाट्सअप नंबर, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है Technical Boy Mansingh Meena. और अगर किसी को आरआरबी जेई और एसएससी जेई के लिए इलेक्ट्रिकल के सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखें और वो चैनल को सब्सक्राइब करें, तो उसको भी वीडियो भी दिए गए हैं इलेक्ट्रिकल के सब्जेक्ट्स के। तो आरआरबी जेई और एसएससी जेई के लिए इंपॉर्टेंट है वो वीडियो, तो उनको भी जरूर देख लें और इंपॉर्टेंट है। और तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो current affair की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है और इस पर मंथली current affair के वीडियो भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो thanks all.